गणतंत्र दिवस के उपलक्ष्य में 1.2 मीटर लड़, लंबी लड़की भूमि से 88 मीटर 88.2 मीटर ऊंचाई पर एक क्षैतिज रेखा में हवा में उड़ रहे गुब्बारे को देखती है। हम मान लेते हैं कि ये 1.2 मीटर ऊंची लड़की है, ये ये ए और बी, ये ए बी लड़की है और यहाँ कहीं क्षैतिज रेखा में यहाँ पे ऊंचाई पे गुब्बारा उड़ रहा है। इस गुब्बारे की ऊंचाई पूरी, ये गुब्बारा है हमारा, इसे हमने जी ले लिया गुब्बारे को, और इसको ये देखती है, ये इस तरह से देखती है। किसी क्षण लड़की की आंख से गुब्बारे का उन्नयन कोण 60 है। अगर उन्नयन कोण निकालते हैं तो क्षैतिज रेखा से निकालना होता है, तो ये हमें 60 दिया हुआ है। अब अगली स्थिति को देखते हैं हम। कुछ समय बाद उन्नयन कोण 30 हो जाता है, मतलब गुब्बारा क्षैतिज रेखा में उड़ रहा है, मतलब गुब्बारा उड़ के यहाँ पे आया, क्योंकि कोण घटा है तो गुब्बारा दूर जाएगा, अगर कोण बढ़ता तो गुब्बारा इसके पास आता। तो देखो यहाँ पे अब जो है गुब्बारा यहाँ पहुँच गया, लड़की यहाँ देख रही है, और क्षैतिज दूरी से देखा जाए तो इसकी ऊंचाई अभी भी उतनी ही है जितनी पहले थी। इस अंतराल के दौरान गुब्बारे द्वारा तय की गई दूरी, अब देखो अब हमारे पास कोण ये 30 दिया हुआ है, हमें क्षैतिज दूरी निकालनी है, मतलब ये वाली दूरी, ये वाली दूरी, ये दोनों दूरी एक ही है। मान लेते हैं ये सी है, ये डी है, ई, एफ और जी और एच हो गया। ये हमें निकालना है सी ई, सी ई दूरी तय की उसने गुब्बारे ने इस दौरान, या डी एफ तय की या जी एच तय की, तीनों दूरियां बराबर हैं। ये ये दूरी, ये और ये तीनों बराबर हैं, तो हमें ये दूरी ज्ञात करनी है। पूरी ऊंचाई इसकी देखो, पूरी ऊंचाई यहाँ दी हुई है 88.2 मीटर। 88.2 मीटर में से अगर ये 1.2 घटा दें तो ये बचेगी 87 और ये भी 87 आएगी, 87 आ जाएगी। क्योंकि हमारे पास जो जिन त्रिभुजों में कोण दिए गए हैं उसमें सिर्फ इतनी ही भुजा का प्रयोग है, इसके नीचे वाली भुजा का प्रयोग नहीं हो पाएगा। यहाँ हमारे पास दो त्रिभुज है, एक त्रिभुज है ए डी जी और एक त्रिभुज है ए एफ एच, जिसमें कोण दिए गए हैं। हम एक एक करके इन त्रिभुजों का प्रयोग करते हैं। पहले त्रिभुज लिया हमने ए डी जी, त्रिभुज ए डी जी में, इस त्रिभुज में हमें लंब दिया हुआ है और आधार निकालना है, तो हम लगाएंगे इसमें टेन थीटा, तो टेन साठ डिग्री बराबर लंब हमारे पास डी जी है और आधार है ए डी।
टेन सिक्सटी बराबर होता है under root three, D G हमें एटी सेवन पता है और ए डी निकालना है। तो देखो ए डी बराबर एटी सेवन बटे में अंडर रूट थ्री। चाहें तो इसे ऐसे ही छोड़ सकते हैं और चाहें तो इसको सरल कर लें, इसके हर का परिमेयकरण कर सकते हैं। तो ये आएगा एटी सेवन अंडर रूट थ्री बटे में थ्री आ जाएगा। तीन से इसको काट दो, तीन दूनी छः, तीन दूनी सत्ताईस, मतलब उनतीस अंडर रूट तीन आ गया ये। तो इस तरह हमारे पास ए डी का मान आ गया। अब हम दूसरा त्रिभुज लेते हैं। दूसरा त्रिभुज कौन सा है? ए एफ एच। त्रिभुज ए एफ एच में यहाँ पे कोण तीस का दिया हुआ है, तो इसमें लेते हैं हम टेन तीस डिग्री बराबर, देखो यहाँ पे जो लंब होगा वो होगा एफ एच, एफ एच, और लेकिन आधार ये पूरा होगा, आधार होगा ए एफ। टेन तीस का मान होता है एक बटे में अंडर रूट तीन, एफ एच हमारे पास एटी सेवन अभी भी है, और ए एफ, ए एफ बराबर A D plus D F है। डी एफ को हमने एक्स लिया हुआ है तो ए डी प्लस एक्स भी लिख सकते हैं इसको हम। इनको गुणा कर दिया, इसको एटी सेवन को यहाँ और इसको एक के पास गुणा कर दिया, तो ये आएगा ए डी प्लस एक्स बराबर एटी सेवन अंडर रूट तीन। देखो ए डी तो हम पहले ही निकाल चुके हैं, ए डी का मान तो हमने निकाला था, ये आया देखो ए डी बराबर उनतीस अंडर रूट तीन, तो ए डी का मान यहाँ रख देते हैं हम, तो ये आएगा उनतीस अंडर रूट तीन प्लस एक्स बराबर एटी सेवन अंडर रूट तीन आ गया। एक्स का मान यहाँ आसानी से निकल जाएगा, एटी सेवन अंडर रूट तीन माइनस उनतीस अंडर रूट तीन। अब इनको घटा सकते हैं हम, तो देखो एटी सेवन में से उनतीस घटा दो तो कितना आएगा, सत्रह में से नौ गया आठ आ गया और सात में से दो गया पाँच आ गया, अट्ठावन अंडर रूट तीन। तो एक्स का मान आ गया अट्ठावन अंडर रूट तीन। चाहो तो अंडर रूट तीन का मान वन पॉइंट सेवन थ्री रख के इसे गुणा करके निकाल सकते हो, या इसको यहीं पे छोड़ सकते हो कि अट्ठावन अंडर रूट तीन, इस दौरान वो अट्ठावन अंडर रूट तीन मीटर दूरी तय करता है।